बच्चों आप सभी का हमारे सुमेत्राना बहुत-बहुत सवागत है जिसा कि हम लोग यहां पर जो जो लोजी का पहला पेपर लेकर के चलने है एनिमल ब्रीडिंग एंड कल्चर इसमें हम लोगों ने करीवन करीवन 12 लेक्चर को कॉंप्लीट कर लिया है आज हमारा लेक्च तो किस तरीके से हम पालेंगे किस तरीके से उसका हम कल्चर करेंगे उसके बारे में यहां पर समझना है और पूरा हनी बी के उपर मैंने एक कम्प्लीट वीडियो लेक्चर 12 के अंतरगती इस यूटूब चैनल के उपर आपके पास में प्रोवाइड करा दिया है और उसका पर पीडिया फाइल प्रोवाइड करते रहते हैं आप सभी को हर एक लेक्चर का जो अब यूटूब के उपर आपनों के बीच में आ रही है चलिए आज की क्लास में हम लोग यहां पर एपी कल्चर के बारे में समझेंगे इसको हम लोग भी कीपिंग भी कहते हैं यानि कि म और यहां पर पूरा आप लोगों को पढ़ा रहा हूं तो एक्जाम के अंदर आपको क्या लिखना है उसको कैसे लिखेंगे अगर मालोग एपी कल्चर के उपर एक शौर्ट नोड लिखने के लिए आ जाता है तो आफ़ट आफट एपी कल्चर एडिंग डाल दिएगा और अगर हम लोग देखें आर्थिक रूप से भी अगर हम लोग बात करें तो उस रूप में भी यह बहुत यूजफुल इंसेक्ट में से एक है राइट हनी भी एक शोशल इंसेक्ट होता है या हनी भी एक सोशल इंसेक्ट होती है जिसका यूज हनी वा वैक्स को प्रोड्यू है तो हमारे द्यानिक जीवन के लिए हमारे स्वास्ति के लिए बहुत इंपॉर्टन प्रोड़क्ट और इसके साथ इससे वैक्स भी मिलता है मूम भी मिलता है जो कि एकनौमिक लवल पर आर्थिक रूप से यह भी हमारे लिए बहुत यूजएवल है तो जाहिर जबात है कि इतना usable insect है तो इसको हम culture करेंगे ना naturally कहीं पर honeycomb लगा है या beehive लगा है उसकी बात लग है लेकिन हम अगर artificially या अपने द्वारा मदमक्यों से बोलें कि चलो भाईया बनाओ अपना छत्ता तो क्या वो बनाएंगी नहीं हम उनको माहौल create करके देंगे हम उनको एक place provide करेंग next point देखें आप लिखा हुआ है इसका पूरा complete PDF आपको मिल जाएगा आपके टेलीगराम गुरूप में लिखा हुआ economic use के लिए honeybee को rearing किया जाता है या किया जाना ही epiculture कहलाता है मतलब आर्थिक रूप से हम उपयोग करेंगे इसका ठीक आर्थिक रूप से उपयोग करने क के लिए हनी भी है इसके पूरा करना उपयोग करना इसको पालना क्य प्रूप में किया जाता है इन्डिया के उप्रूप में किया 52 के रूप में किया जाता है तो एक। जाए तो इंडिया के इंदर हनी की बहुत खपत है तो हनी को प्रोड्यूस करने के लिए बहुत सारा मेटेरियल यह बहुत सारा जो है ना अब बात करते हैं हम लोग प्रॉसेस अफ एपिकल्चर का मदमक्की पालन का जो प्रॉसेस होता है उसको समझना है देखे लिखा मदमक्की पालन है इसके लिए हम पहले क्लाइमेटिक कंडिशन देखेंगे कि किसी एरिया का क्या क्लाइमेटिक कंडिशन है उसका वातवरन कैसा है क्या उस एट्मॉस्फियरिक कंडिशन के अंदर इस हनी भी को कल्चर करना उचित रहेगा कि नहीं रहेगा ठीक है इसके species को क्या करेंगे select करेंगे honey और wax को production कराने के लिए ठीक है और इस species के requirement के according ही उस place पर floral present होना चाहिए और एक बहुत important बात है कि जो species आप ले रहे हैं honey में flora present होना चाहिए अच्छे आगे लिखा हुआ है किसी अंगे लिखा है किसी place पर किसी इस्थान पर apiculture process following steps में complete किया जाता है जो apiculture का process है यह निमलिखित रूप में यह निमलिखित चरणों में इसको complete किया जाता है कैसे किया जाता है उसको समझना है तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर है selection of honey bee honey bee का हम selection करेंगे यानि कि हमारे पास में जो honey bee है या जो honey bee की species या bee बी है ठीक है honey bee मतमक्खी है उसकी species को हम सबसे पहले select करेंगे फिर हम flora for apiculture उस species के लिए उस area में जो flora है उसको देखेंगे कि पाया जा रहा है कि नहीं पाया जा रहा है तो उसके बाद में method of bee keeping कराएंग तो selection of honey bee क्या है इसको समझे लो पहले देखेंगे पहला है selection of honey bee इसमें लिखा हुआ है एपी कल्चर के लिए honey bee species का climatic condition के आधार पर selection किया जाता है ठीक है selection किया जाता है different species के selection के लिए following points को ध्यान में रखा जाना चाहिए अब मालो कि different species बहुत सारी species आपको पता है पाई जा रही है हमारे इंडिया में ही different type की species honey bee की पाई जा रही है तो किस इस्थान पर कौन से species को rear किया जाए उसके लिए हमें कुछ बातों को ध्यान मे रखना चाहिए जैसे पहला point देखें आप लिका हुआ है select की गई honey bee species size में large होनी चाहिए आपको पता है कि जब honey bee select job करेंगे वो large में size size में large होगी definitely वो क्या करेगी ज्यादा से ज्यादा nectar and floral shape pollen grains को लेकर के आएगी ठीक है और इनमें honey bee को permanent honeycomb को बनाने की छमता होनी बनाए permanent अपने कौम को बनाए अपने च्छत्य को बनाए ऐसा नहीं कि floral जहां पर ज्यादा बढ़ियां मिलना है वहां से उस जिगे निकल जाए है ना तो ऐसा नहीं होना चाहिए next point select की गई species के worker extremely active होने चाहिए यानि कि जो species आपने select की है honey bee की उसके जो worker है यह बहुत ज्यादा active ही होने चाहिए और इनमें nectar and pollen grains और इनमें nectar और pollen grains right pollen grains को यकी अत्तिक amount को collect करने की छमता होनी चाहिए तो इन species के अंदर nectar और pollen grain को collect करने की ठीक है amount को collect करने की बहुत ज्यादा छमता होनी चाहिए यह भी खास बात है next point select की गई honey bee species दोरह अत्तिक amount में honey production होना चाहिए आपने कोई अगर मालीजिए honey bee को select किया है तो उसके दोरह बहुत ज्यादा amount में जब तक honey produce नहीं होगा तब तक आपके लिए वह घाटे का सोधा रहेगा तो production ज्यादा होना चाहिए उसके बाद में हम देखते है फ्लोरा फॉर एपी कल्चर जो हम कर है उसके लिए फ्लोरा कैसा होना चाहिए देखे लिखा हुआ है एपी कल्चर की modern में वर्तमान समय में modern में यूज की जाने वाली honey bee species के सेलेक्शन के अलावा एक अन्य रिक्वार्मेंट इस species की requirement इस species की requirement according फ्लोरा ठीक है इस species की requirement according फ्लोरा प्लांट species का पाया जाना आधि आवश्यक होता है तो अब ऐसा ही नहीं कि आपने किसी भी honey bee species को ले लिया लेकिन उसकी रिक्वार्मेंट्स का उसके फ्लोरा की रिक्वार्मेंट्स का आपको पता ही नहीं है तो आपके लिए व्यर्थ है कोई भी species अगर आप सेलेक्ट करें तो उस species के लिए उस एरिया में जो फ्लोरा पाया जा रहा है जो फ्लावरिंग होगा वहाँ पर जो प्लांटेशन होगा ठीक है वो किस प्रकार का है वो डिपेंड करता है इसके ओपर ठीक है वरकर अपने पास में इस्तित फ्लोरा से न कर सकते हैं तो हनीबी जो है हनीबी जो है या हनीबी के जो वरकर हैं यह क्या करते हैं यह किसी भी फ्लोरा के चाहें वो वाइल्ड हो चाहें वो कल्टीवेटेड हो चाहें हमने उनको उगाया हो ठीक है प्लांट को चाहें हमने वहाँ पर वाइल्ड प्लांट प्लांट उना हो उन सभी के फ्लावर से डेक्टर एंड पॉलेंग ग्रेंज को ले करके आता है अपने कौंब में ठीक है में चना इन सबके जो फ्लावर हैं इन सबके फ्लावर का जो नेक्टर एंड पॉलेंड ग्रेंड है वह बहुत ही अच्छा सहद बनाता है ठीक है अता इस प्रकार का फ्लोरा हनी बी के पास में इस्तित होना चाहिए और ऐसा फ्लोरा हनी बी जहां पर आप वी कीपिंग कर रह अब चाहिए कंगर को मैथ्ट करेंगे यह उसका विदी क्या है तो लिखा हुआ है एपकल்צयर में हुमन की देखरेक्ष्ण में बी को पाला जाना भीक कीपिंग कहलाता है तो हमारे में पर वेन में उसको प्ला हुए और इंडिया में इसके लिए indigenous method को use किया जाता है इंडिया में इसके लिए indigenous method को use किया जाता है जिसमें किसी इस्थान पर या place पर ठीक है natural form से या natural form में produce होने वाले honeycomb से honey वा wax को obtain किया जाता है तो यहां पर आप देखेंगे कि इंडिया के अंदर अगर आप देखा जाए तो इंडिया में जो indigenous method है इसको अधिकतर यूज किया जाता है और इसमें होगा क्या कि आप देखेंगे कि किसी भी प्लेस पर हम लोग एंडियन हम लोग है तो हमारे यहां आप देखेंगे पानी की टंकी में लगा लेते हैं कई किसी तूटी-पूटी इमारतों में मधुमखी का छकता आपको दिखता है हनी कॉम दिखाई दीता है तो उसी से हम क्या करते हैं हनी कॉम से ही हम हनी और वैक्स को अप्टेंड कर लेते हैं लेकिन इस method से प्राप्त हनी का नहीं है तो आप देखेंगे कि पूरा हनी काम आप देखते हैं कि कभी-कभी लंबे समय से आपने देखा कि किसी पानी की टंकी पर मतलब आपकी वह वाली घर वाली पानी की टंकी बनाई जाती है उसमें आप देखेंगे कि ठंडा मौहल होता है वहां पर थोड़ा सा पानी कर देते हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए ठीक है नेक्स्ट है हमारा modern method of apiculture ठीक है तो यह तो old method of beekeeping था modern method of apiculture के न्तरकत कैसे हम लोग apiculture करेंगे तो देखे लिखा हुआ है apiculture का modern method long truth एक ग्यानिक है long truth 1951 दौरह डबलब किया गया था जिसमें honey bee को artificial wooden honeycomb समझ रहो honey bee को artificial wooden लकड़ी के बने honeycomb में पाला जाता है ठीक है यह artificial beehives movable होते हैं अब जाएट से बात है जहां पर जो हमने species ली है ठीक है honey bee की उसके लिए flora कुछ और type का होना चाहिए और जिस एरिया में हम उसको पाल लें वहां पर ठीक नहीं है तो हम क्या करेंगे उस भी हाइब को उठा करके उस place पर ले जाएंगे जहां पर उसके जैसा flora present होगा तो movable होता है अता एपी कल्चर को किसी place पर cottage industry के रूप में इस्टेबल किया जा सकता है कि नेक्स्ट है हमारा artificial beehives क्या होते है इस पर एक short note आता और important ये question बनता है कि artificial beehive के इस पर एक short note आता है बच्छों रइट देखे लिखा हुआ है एपी कल्चर की modern technique में most useful instrument artificial beehive के form में होता है जो की wooden box के रूप में होता है जिससे एक stand पर arrange किया जाता है जिसमें honey bee के आने के लिए minute pore होता है जो मदमक्खी है उसके आने के लिए छोटा सा pore होता है जो करीबन 0.370 cm diameter वाले होते हैं ठीक है प्रतिक artificial beehive में मुख्य भाग bottom board मुख्य भाग bottom board कामा ब्रूड chamber कामा इनर कवर वा टॉप कवर आधि के रूप में होता है तो इसमें जो मुख्य भाग है वो ब्रूड हो गया ठीक है ब्रूड chamber हो गया इनर कवर हो गया और टॉप जो कवर होता है उसकी बात कर रहा है ठीक है यह मुख्य भाग होते हैं इसके हनी भी के आने जाने के लिए दो ओपनिंग होती है ठीक है बाटम बोर्ड के ऊपर ब्रूड chamber होता है जिसमें नॉर्मली 21 x 14 cm size वाला वुड फ्रेम अरेंज रहता है तथा प्रतेक फ्रेम में वैक्स लेयर तथा प्रतेक फ्रेम में वैक्स लेयर पर hexagonal blockage की एक लेयर होती है यह वेक्स लेयर बी हाइब को प्रोड्यूस करने में साहता करती है ठीक है और यह जो वैक्स लेयर है यह क्या करती है बी हाइब को बनाने में साहता करती है उसके wooden frame होते यह वूट चेम्बर में बूर्ट चेम्बर में वर्तिकली अरेंज के जाते हैं बूर्ट चेमबर का उपरी बहाग एक अधर चेमबर द्वारा covered रहता है जिसे super कहते हैं जिनके दोरा beehives के area को increase किया जा सकता है और इनके दोरा beehives के area को कह किया जाता है बच्छों increase किया जाता है लिखा हुआ है super chamber का upper end wooden pieces दोरा covered रहता है जिसे inner cover कहते है artificial beehive की सुरक्षा के लिए जो artificial beehive से इसको protection देने के लिए एक top cover भी produce किया जाता है जो कि jinक शीट दोरा produce किया जाता है या सामाने तहा स्लूपी होता है इसे normally हम क्या कहते हैं स्लूपी कहते हैं स्लूपी कहते हैं स्लूपी नेक्षमा देखे लिखा हुआ है artificial beehives के many models produce किये गए है central honeybee research of पूने जो center है आपका central honeybee research of पूने में इसका पूरा research center पूरा इस्तापित किया गया है इसके दौरा produce किया गया artificial beehive model इंडिया में सरवाधिक रूप से यूज किया जाता है तो जो हमारा central honeybee research of पूने है central honeybee research of पूने इसके दौरा honeybeehives को produce किये गये हैं जो कि अधिक तर इंडिया के अंदर epiculture के रूप में उसका यूज किया जाता है यह तो बात हो गई हमारा इसकी कि किस तरीके से artificial beehive बनते हैं short notice पे आता है next हमारा question बनता है product of epiculture अब देखिए epiculture के दौरा या हमने जो यहां पर मदमखी पालन किया है उसके दौरा जो हमें उत्पाद मिलेगा वो क्या है यह question ऐसे आएगा economic importance of honey bee का economic importance आर्थिक महत तो समझाइए यह epiculture के दौरा जो product हमको प्राप्त हुआ है उसके बारे में स्पस्टी करण कीजिए तो देखिए बच्चों लिखा हुआ है epiculture वा बी कीपिंग दौरा दो प्रकार के product obtained होते हैं आपको पता है कि epiculture करें चाहें बी कीपिंग कहें ठीक है इसके दौरा में दो प्रकार के product राप्त होते एक तो honey और दूसरा बी wax ठीक है जो बहुत ही ज़्यादा economic आर्थिक रूप से महत्रपूर देखा जाए तो वो मदमक्खी का मूम इसको बोलते हैं और honey जो शहद की रूप में हमको प्राप्त होता है इसके production में होता है अब देखिए honey क्या है है ना honey के ओपर एक short note आता लेकिन यह से question बन सकते हैं आपके important देखे लिखा हुआ है honey apiculture का main product होता है लेकिन यह honey bee का natural product नहीं होता है honey apiculture का मुख्य product होता है लेकिन जो honey होता है या honey bee है या honey bee का natural product नहीं माना जाता है natural product नहीं माना जा रहा है क्यों देखिए लिखा हुआ है worker honey bee honey production में सहायता करती है तो natural product नहीं है natural product है मतलब क्या था कि मधुमक्खी से ही जो है ना honey प्राप्त हो रहा होता है वेक्स तो मिल ला है ये तो एक नेच्रल्ट है लेकिन मदःमक्षी हमें हन्ई दे रही लेकिन बना कि दे रही है उससे नहींच हाज हुआ रही है मदःमक्षी जो है रहा है वह है never ऐसे गए तक ये तरीके से देखा जानी नहीं है सायट में करती где-palbble और चारो और की area में पाए जाने वाले flora के फलावर से juice, pollen grain, nectar आज को collect करके इसे अपने saliva के साथ mixed करती है तो अगर एक तरीके से देखा जाए कि अगर आप honey को खा रहे हैं तो honey का मतलब है कि आप ननिस हनी v की जूठन को खा रहे हैं मतलब उसमें आप देखिए जूस पॉलन ग्रेन और नेक्टर ये तो फ्लॉर से लेकर क्या है लेकिन उस सब को कलेक्ट करके ये हनी भी क्या करें अपने सलाइवा के दौरा इसको मिक्स करती है तब वो हनी बन पाता है नेक्स देखे लिखा हुआ है वरकर भी एक मिक्षर को इस मिक्षर को वी हाइव चेंबर में स्टोर कर देती है क्यों क्योंकि उनको अपने लारवा को वो रॉयल जेली खिलानी होती है वरकर भी के सलाइवा में पाए जाने वाले एंजाइम्स नेक्टर वा फ्लॉर जूस में पाए जाने वाले सुक्रोज और सुगर को को यह क्या करता है डेक्स्टो सुगर में चेंज कर देता है कनवर्ट कर देता है तथा यहां मिक्षर लगातार ठिक होता रहता है और यह मिक्षर लगातार क्या होता है बच्चों ठिक होता रहता है वह फाइनली यह हनी में चेंज हो जाता है ठीक है आता हनी हनी कॉंप बना कैसे हैं ने कॉम बना कैसे से मदमक्खी अपने कोद कि से अख साथ में घं tissue आगया कि इस से वह धीरे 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 कनवर्ट हो जाता है हानी में नेक्स पार लिखा हुआ हुआ है क्यमिकली हनी में डेक्स्टो शुगर 21% कॉमा लीव लो लेव लो शुगर 38% माल्टोज 1% देखे देख्टो सुगर का जो यहां पर अमाउंट है वो 21% के आसपास मिलेगा सुगर का जो अमाउंट है वो 38% के आसपास मिलेगा और जो माल्टोज यहां पर होगा वो इस्पेशली 1% और वाटर जो होगा वो भी 1% आधी कंपोनेंट पाए जाते हैं ठीक है पाए जाते हैं खास बात सामानेता या रूमली ठीड का किलर इसमॉर्ट की तद्सकी का यहां गाए alm सो करता है तो का इसमेल कैसे होगा फ्रेकरश की किसी होगो हो डिपेंट करता है rare करने अर्ट के वालब करेंग की आदे जाने वाले फ्लूरल वर से द्थिकै फ्लोरा से नेक्स परंदीखे लिखा हुआ हाई हनी का जो नीट्रेटिव लेवल होता है यह जो शहद होता है इसका जो नीट्रेटिव लेवल अगर आप हनी खा रहे हैं तो इतना ज्यादा एमाउंट में आपको यहां पर नुट्रिटिव वैल्यू मिलेगा कि जितना आप 11 लीटर मिल्क पीने से ले पाओगे या साड़े साड़े 300 ग्राम मीट खाने से ले पाओगे अगर आप कार्निवर वरस है तो अबनी वरस तो होता ही है लेकिन कार्निवरस मांसाहारी भी है तो साड़े 300 ग्राम कोई बंदा अगर मीट खाएगा तब करीवन करीवन इतना हाई नुट्रिटिव वैल्यू आपको मिल पाएगा या 11 लीटर दूद पीओ एक ग्लास पीने में छब जाते हो 11 लीटर तो 11 लीटर दूद कोई बंदा पीएगा तब 200 ग्राम जो हनी है 200 ग्राम जो हनी है उसका जो nutritive level है उसके बराबार आपाता है तो याद रखेगा बहुत important है हनी को अत्यदिक लंबे समय तक store किया जा सकता है जिसके पस्चात इसमें granules produce हो जाते हैं तो लंबे समय तक इसको store करने पर इसमें कण यानि particles ग्रेनियूल्स प्रोड्यूस हो जाते हैं तथा इसका fermentation भी स्टार्ट हो जाता है हनी का जो value है हनी का जो value food के अलावा हनी का value food के अलावा हनी का value food के अलावा इसका value medicine भी होता है ठीक है medicine में भी होता है तो हनी का जो अगर आप value देखें तो वह केवल food ही नहीं बलकि इसका value आपको इसके medicine या medicine में भी देखने को मिलता है ठीक है medicine में भी देखने को मिलता है इस बात को याद रखिएगा right medicine में देखने को भी मिलता है जैसे लिखा हुआ है different medical system में honey का use hemoglobin की amount बढ़ने पामा blood purification करने में तथा digestive system को या digestive system से सम्मंदित problems को खत्म करने में किया जाता है तो यहाँ आयुर वेदा की बात कर लें चया है अलोपेथ की बात कर लें चया होमीॉपेथ की कि बात करने किसी की भी ही आप बात करें तो उसमें एक हनी एक अपना लग ही रोल बनाता है एक अपना अलग जगे बनाता है के लिए बहुत ज्यादा नीुत्रिटीर्टिव के लिए यूज होता है बहुत ज्यादा मेडिसिनल फ़ाम में भी यूज होता है ही मोग़ुम因 लेडल आपको और सो ग्राम अटेन कर रहे हैं दो चम्म संसरों संध समास प्रकाव कि आपको ही मोग़ं लेवल हाई लेबल पहुंच जाएगा हेमोगलोमीन एक्स्ट्रीम लेबल पहुंच जाएगा ठीक है ब्लड प्यूरिफिकेशन भी अच्छे से होता है और डाइजेसिव सिस्टेम में भी इसका बहुत बड़ा रोल होता है तो यह तो बात हो गई हनी की अब हम बात करेंगे बी वैक की है ना तो जो मधमख्य का मोम है यह मधमख्य का जो मोम है वो कैसे प्राप्थ होता है यहां यलो एंड गरे कलर सेमी सॉलिड वार्टर में इन-soluble तथा एथर में completely soluble होता है तो आप देखें यहां पर इसका main function क्या है कि यह yellow color का है gray color का है semi-solid है मतलब आप इसको पकड़ के दबाएं तो यह पिगल भी सकता है मतलब इस तरीके से हो जाता है वह मुंबत्ती देखें ना उसको पकड़ के ऐसे करते हैं भी solid है ठीके water में इन-soluble है water में अगर आप इसको डालेंगे तो soluble नहीं होता है घुलता नहीं है लेकिन एथर में अगर आप इसको डालें तो तुरंत क्या होता है घुल जाता है chemically अगर देखा जाए तो यह fatty acids वा alcohols दौरा प्रोड्यूस होता है chemically form में यह fatty acids and alcohol दौरा क्या होता है निर्मित होता है यह honey bee workers की wax gland दौरा शेक्रीट होता है तो जो wax होता है वो wax honey bee worker की wax gland के दौरा शेक्रीट होता है एक species यहाँ पर लिखी है apis dorsata ठीक है honey bee की स्पीशी से apis dorsata दौरा प्रोड्यूस बी वैक्स अत्यदिक high quality का होता है तो apis dorsata जो है इससे जो बी वैक्स है ना इससे जो मदमक्खी का warm produce हो रहा है यह बहुत ही high quality का होता है अच्छी quality का होता है इस पांदी के लिखा हुआ है बी वैक्स का इंडस्ट्रियल लेवल पर यूज किया जाता है मुख्यता इसका यूज पेपर इंडस्ट्री ठीक है बी वैक्स का बी वैक्स का इस्पेशली यूज कार्बन पेपर मेकिंग और कार्बन पेपर मेकिंग और लुब्रिकेंट प्रोड़क्शन में किया जाता है carbon paper making and lubricant production में किया जाए जैसे carbon paper making तो मतलब रसीद काटते हैं ना तो उसमें नीचे carbon paper लगा देते हैं carbon paper making and lubricant production जितने भी lubricant production होगे उसमें आपको इसका उपउ्योग देखने को मिलेगा जिसे कि हम लोग वैक्स लगाता ना यह बालों में आप लोग पड़े करते हो तो उसमें भी आपको वैक्स देखने को वैक्स का मतलब ही हो गए यार वो बॉम चिक है तो इस तरीके से बिटा एपी कल्चर का यह हमारा कंप्लिट लेक्चर होता है अगर एक्जाम में आए चैनल को सब्सक्राइब कर दो बैल आइकन दबालो यार से मैं जो भी लक्षर अप्लोड करूंगा सबसे पहले आपको मिलेगा और टेलिग्राम में जरूर जुड़ जाए क्योंकि इसका कंप्लीट पीडिया फाइल आपको वहां पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा बहु